जै श्री राम दोस्तों चली आज जानते हैं सीता जी के बनाय हुए भोजन को खाने कोई क्यों नहीं आया था लंकापती रावण के वत के बाद जब अयोध्यापती प्रभू श्री राम की कीर्टी दूर दूर तक फैल रही थी और वह मर्यादा पुरुशोत्तम कहलाने लगे थे तब एक दिन महादेव शिफ की इक्षा भी मर्यादा पुरुशोत्तम श्री राम से मिलने की हुई पारवती जी को संग लेकर महादेव कैलाश परवस्य उतर कर अयोध्या नगरी के रास्ते पर चल पड़े भगवान शिफ और मापारवती को अयोध्या आया देखकर श्री सीता राम जी बहुत खोश हुए माता जानकी ने उनका उचित आदर सतकार किया और स्वैम भोजन बनाने के लिए रसोई में चली गई इस बीच भगवान शिफ ने श्री राम जी से पूछा आपके सेवक हनुमान जी दिखाई नहीं पड़ रहे हैं श्री राम बोले वे बगीचे में हैं शिवजी ने श्री राम जी से बगीचे में जाने की अनमती मांगी और पारवते जी का हाथ थाम कर बगीचे में आ गए बगीचे की खूब सूर्ती देखकर उनका मन मोहित हो गया आम के घने व्रक्ष के नीचे हनमान जी दीन दुनिया से बेखबर गहरी नीन में सोए थे और एक ले में खराटों से राम नाम ध्वनी की अवाज उठ रही थी चकित होकर शिवजी और माता पारवती एक दूसरे की ओर देखने लगे माता पारवती मुस्कुरावठी और रक्ष के डालियों की ओर इशारा किया राम नाम सुनकर पेड़ की डालियां भी जूमने लगी थी और इनके बीच से भी राम नाम उच्चारित हो रहा था शिवजी इस राम नाम की धुन में मस्त मग्ध होकर खुद भी राम राम कहकर नाशने लगे माता पारवती जी ने भी अपने पती का अनुसरन किया और अपने कोमल पाउं से थिरकना शुरू कर दिया शिवजी और पारवती जी के नत्य से ऐसी जहनकार उठी की स्वर्ग लोग के देवतागण भी आकरशिक होकर बगीचे में आ गए और राम नाम की धुन में सभी मस्त हो गए माता जान की भोजन तयार करके प्रती शारत थी परंतु संध्या गिरने तक भी अथिती नहीं पधा दे तब अपने देवर लक्षमन जी को बगीचे में भेजा लक्षमन जी तो स्वैम को श्री राम का सेवक ही मानते थे अतहब बगीचे में जाकर जब उन्होंने धर्ती पर स्वर्ग का नजारा देखा तो खुद भी राम नाम की धुन में जूमने लगे महल में माता जान की परिशान हो रही थी कि अभी तक भोजन घ्रैन कनने कोई भी क्यों नहीं आया उन्होंने श्री राम जी से कहा भोजन ठंडा हो रहा है चलिए हम ही जाकर बगीचे में से सभी को ले आते हैं जब सीता राम जी बगीचे में गए तो वहां राम नाम की धूम मची हुई थी हनमान जी गहरी नीन में सोय हुए थे और उनके खराटों से अभी तक राम नाम निकल रहा था श्री सियराम भाव विहल हो उठे राम जी ने हनमान जी को नीन से जगाया और प्रेम से उनकी तरफ निहारने लगे हनमान जी प्रभु को आया देख शीगृता से उठ खड़े हुए नत्य का समा भंग हो गया शिवजी खुले कंठ से हनमान जी की राम भक्ती की सराहना करने लगे हनमान जी संकुचाए लेकिन मन ही मन खुश भी हो रहे थे श्री सिया राम ने भोजन करने का आग्रह भगवान शिवजी से किया सभी लोग महल में भोजन करने के लिए चल पड़े माता जान की भोजन परोसने लगी हनमान जी को भी श्री राम जी ने पंक्ती में बैठने का आदेश दिया हनमान जी बैठ तो गए परन्तु आदत ऐसी थी कि राम जी के भोजन करने के उपरान थी सभी लोग भोजन करते थे आज श्री राम के आदेश से पहले भोजन करना पड़ रहा था माता जानकी हनमान जी को भोजन परोस्ती जा रही थी पर हनमान जी का पेट ही नहीं भर रहा था सीता जी कुछ समय तक तो उन्हें भोजन परोस्ती रही फिर समझ गई इस तरह से तो हनमान जी का पेट नहीं भरेगा उन्होंने तुलसी के एक पत्ते पर राम नाम लिखा और भोजन के साथ हनमान जी को परोसा तुलसी पत्र खाते ही हनमान जी को संतुस्टी मिल गई और वह भोजन खाकर उठ खड़े हुए भगवान शिफ से प्रसन होकर हनमान जी को आशिरवाद दिया कि आप की राम भक्ती युगों युगों तक याद की जाएगी और आप संकट मोचन कहलाएंगे संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बल बीरा तो देखा दोस्तों आपने किस तरीके से प्यार से बनाए सीता जी के खाना खंडा हो गया और कोई उस गरम खाने को नहीं खा पाया अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करिएगा और कमेंट में जै श्री राम जै बज रंगी लिखना मत भूलिएगा